Hello everyone, welcome to abhipedia और मेरा नाम है राजीव कुमार शर्मा और एक बार फिर आपका स्वागत है abhipedia पे। ठीक है, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में प्रॉमिस किया था, ठीक है, और इसमें हमने डिस्कस किया था कि ऑल कॉम्पिटिटिव आप किसी भी एग्ज़ाम, बैंकिंग एग्ज़ाम की अगर प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, तो आप एक राइट जगह पे हो। ठीक है, तो उसमें हमने डिस्कशन किया था कि राइट रीजनिंग में जो हमारे पास uh, कितने चैप्टर आएगा, ठीक है, और उसमें हमने देखे थे कितने कितने टॉपिक्स है हमारे पास, ठीक है। उसमें हमने बैंकिंग के एग्जाम्स देखे थे कि पीओ है हमारे पास, क्लर्क है, ये एसओ है, ठीक है। उसमें हमने देखा था कि भाई कैसे कैसे आएगा और किस किस तरीके से मैंने आपको डिस्कस कराया था, ठीक है, कि कौन कौन से चैप्टर आपको फर्स्ट करने हैं, then second करना है और सबसे लास्ट में क्या करना है, ठीक है। तो अगर आपने पहले वो वीडियो नहीं देखी तो आप पहले वो वीडियो देख सकते हो, ठीक है, कि आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा कि मेरे को तैयारी कैसे करनी है, कौन सा चैप्टर पहले करना है, कौन सा बाद में करना है, उसमें आपको सारी क्लैरिटी रहेगी, ठीक है, और उस तरीके से आप तैयारी अपनी शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो अब जो हमारा सीरीज चलने वाला है, ठीक है, उसमें हम सभी चैप्टर्स के मैं ट्राई करूँगा आपको कि क्वेश्चंस कराऊँ, कि आपको दिखाऊं कि जो एग्जाम्स है उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, प्री हो, कुछ क्वेश्चन बीच बीच में हम मेंस के भी करेंगे, ठीक है, और सब चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। तो आज जो हमारा लेक्चर रहने वाला है, ठीक है, वो आप देख सकते हो अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज रहने वाला है, ठीक है। मैंने बताया था लास्ट वीडियो में कि जो हमारा रीजनिंग है, उस रीजनिंग में अगर आपको बेसिक अपना स्ट्रॉन्ग करना है तो फर्स्ट आपको या तो आप कोडिंग डिकोडिंग से शुरू कर सकते हो या फिर आप अल्फा न्यूमेरिक सीरीज से शुरू कर सकते हो, ठीक है। तो अल्फा न्यूमेरिक है हमारे पास, ठीक है, उसमें आ, देखो क्या बोलते हैं, दो कीवर्ड से मिलके बना है, ठीक है। अल्फा न्यूमेरिक हमारे पास इसमें दो वर्ड है, है ना। अगर इसका हम डिवाइड करें इसको अल्फा न्यूमेरिक को, तो आपको कौन से दो वर्ड मिलेंगे, एक अल्फा बैट्स और एक न्यूमेरिक मिलेगा, ठीक है। तो इसको अगर मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूँ, एक तो क्या है मेरे पास अल्फाबेट है, ठीक है, और एक क्या है नंबर, ठीक है। थोड़ा बेसिक्स बता देता हूँ मैं आपको कि जिससे जो पहले कर चुके हैं, जिन्होंने पढ़ चुके हैं उनके लिए तो थोड़ा उनको पहले से आता है, जिनका फर्स्ट है कि आप पहले फर्स्ट टाइम करो तो थोड़ा सा देख सकते हो, ठीक है। अल्फ़ाबेट्स है और क्या नंबर्स है। तो अल्फ़ाबेट्स में हमारे पास क्या है कि अल्फ़ाबेट्स आपको पता है कि वन से लेके कितने तक होते हैं, ट्वेंटी सिक्स तक होते हैं, जिसमें ए टू लेके आपके पास जेड तक होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको रीजनिंग करनी है शुरू, ठीक है, तो आपके अल्फ़ाबेट्स के ऑर्डर आपको याद होने चाहिए, ठीक है, वन से लेके जेड तक होने चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये कंप्लीट करो, then आपके नंबर्स आते हैं, नंबर्स, ठीक है। देखो कॉम्बिनेशन है दोनों का, अल्फ़ाबेट्स और नंबर्स का, तो आपको दोनों की नॉलेज होनी जरूरी है, ठीक है। नंबर्स की नॉलेज होनी जरूरी है। जैसे हमारे पास यूनिट डिजिट है जीरो टू नाइन, तो इनकी आपको नॉलेज होनी चाहिए कि किस किस तरीके से आएगा, ठीक है। जैसे आपको एक तो इवन नंबर पता होना चाहिए, ओड नंबर पता होना चाहिए, प्राइम नंबर पता होना चाहिए और कंपोजिट नंबर पता होना चाहिए, ठीक है भाई, और भी है हमारे पास, ठीक है, जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे मल्टीकेशन कभी कभी आपको डिविजिबिलिटी रूल ऑफ थ्री लग जाएगा, सिक्स लग जाएगा, इस तरीके से आपके लगते रहेंगे, तो वो बीच बीच में आपको बताता रहूँगा मैं जो जो भी लगेगा हमारे पास। बट आपको जो बेसिक नॉलेज है नंबर्स की वो आपको पता होनी चाहिए कि भाई इवन क्या होते हैं, ओड क्या होते हैं, प्राइम नंबर क्या होते हैं और क्या बोलते हैं हमारे कंपोजिट नंबर क्या होता है। जैसे इवन नंबर आप बोलते हैं कि जो नंबर टू से डिवाइड हो वो क्या होगा हमारे पास इवन नंबर होगा। जैसे जीरो, जीरो भी इवन में आएगा, zero two four six eight, ये क्या है हमारे पास इवन नंबर है। जो इवन नहीं है, जो टू से डिवाइड नहीं होता वो क्या होगा, ओड होएगा। तो ओड क्या होगा हमारे पास वन थ्री फाइव सेवन और क्या होगा हमारे पास नाइन होगा। ये क्या होगा हमारे पास ओड नंबर होंगे, ठीक है। प्राइम नंबर की बात करें कि ऐसे नंबर जो डिवाइडेड बाय वन और इटसेल्फ हो, कि एक ऐसे नंबर जो खुद से डिवाइड और क्या हो वन से डिवाइड हो, उनके क्या हो गए प्राइम नंबर हो गए, ठीक है। तो इसमें क्या होगा हमारे पास टू थ्री फाइव सेवन और क्या होगा इलेवन, ठीक है। नाइन नहीं होगा क्योंकि नाइन थ्री से डिवाइड, थ्री से डिवाइड होता है, ठीक है। Eleven thirteen. कंपोजिट नंबर क्या होते हैं जो बच्चे मोस्टली भूल जाते हैं, तो कंपोजिट नंबर्स में क्या आएगा हमारे पास, कंपोजिट नंबर्स में क्या आएगा भैया कि ऐसे नंबर जिसके more than two factor हो, मोर देन क्या हो टू फैक्टर हो, ठीक है। तो ऐसे नंबर जिनके मोर देन टू फैक्टर हो क्या होंगे हमारे पास कंपोजिट नंबर होंगे, क्योंकि प्राइम नंबर के दो ही फैक्टर हो, एक तो वो खुद होता है और एक वन होता है, तो वो पर क्या होंगे प्राइम नंबर्स। लेकिन कंपोजिट नंबर के मोर देन टू फैक्टर होंगे, ठीक है। जैसे सिक्स है, ठीक है, जैसे कि हमारे पास सिक्स, तो सिक्स का फैक्टर क्या है टू है, थ्री है, वन है और सिक्स खुद है, तो इसके मोर देन टू फैक्टर है ना, तो सिक्स क्या हमारे पास कंपोजिट नंबर है, ठीक है। तो ऐसे फैक्टर, ऐसे नंबर जो हमारे पास जिसके मोर देन टू फैक्टर होते हैं वो क्या होते हैं हमारे पास कंपोजिट नंबर होते हैं, ठीक है। कभी कभी आ जाता है तो बेसिकली छोटा मिस हो जाता है तो हमें नहीं पता होता, ठीक है। तो इसका देख लेंगे हमें यूज होगा नहीं होगा, ठीक है। अल्फाबेट्स मैंने आपको बता दिया वन टू जेड तक आपको याद करने पड़ेंगे। स्टार्टिंग में आप इनको लिख लिख के देखो, देन कुछ ट्रिक्स आप उनकी याद करने की याद करो, ठीक है। और ए टू जेड लेके आप इनको नंबर इनके आप याद करो, जितने याद रखोगे उतना आपका बेनिफिट होगा और उतने जल्दी आप क्वेश्चन को पकड़ पाओगे, ठीक है। शुरू करें, ठीक है जी, चलो देखते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। आपको एक ऐसा दे देगा सीरीज टाइप से में और आपको बोलेगा कि आपको क्वेश्चन सोल्व करना है, ठीक है। वो मिक्सचर होगा किस किस चीज़ का, अल्फ़ाबेट्स का, नंबर्स का और सिंबल्स का, ठीक है। और उसमें से आपको तीन से चार क्वेश्चन एक इस पैटर्न पे आपको पूछ लेगा और आपको बताना पड़ेगा कि उसमें आपको पैटर्न ढूंढना है मेनली, ठीक है। तो जैसे आपको क्या बोला है कि देखो डायरेक्शन के स्टडी द फॉलोइंग अरेंजमेंट, एक अरेंजमेंट दे रखी है carefully and answer the following question, ठीक है। कि हमारे पास एक अरेंजमेंट गिवन है भैया और जो हमारे पास जो क्वेश्चन है उनके आंसर आपको देने हैं, ठीक है। ये अरेंजमेंट आपकी गिवन है एक्स जेड नाइन से लेकर कहाँ तक की क्वेश्चन मार्क तक की, ठीक है। ये आपको पढ़नी नहीं है, जस्ट आपने देखनी है, हाँ ठीक है, ये पढ़ना, इसको ऐसे नहीं पढ़ना कि हाँ पहले एक्स जेड नाइन, कुछ नहीं करना आपने, जस्ट क्वेश्चन पे आना पहले, ठीक है। क्वेश्चन देखना है क्या आपके पास पर्सन क्या है, ठीक है। क्या बोला देखो, four of the following five, कि आपके पास पांच ऑप्शन है।
कितने ऑप्शन है? पाँच ऑप्शन है। उसने बोला कि जो फाइव है उसमें से चार एक जैसे हैं, चार क्या है एक जैसे इन सर्टेन, जैसे आपके पास होता है ना ओड वन आउट, आप जो पढ़ेंगे ओड वन आउट कि आपने ओड ढूंढना है, क्या ढूंढना है? ओड वन आउट ढूंढना है कि जो पाँच है, पाँच में से चार कोई पैटर्न फॉलो कर रहे हैं और एक क्या है पैटर्न फॉलो नहीं करना, तो आपको वो ढूंढना है इसमें से, ठीक है। तो उसने क्या बोला कि which of the following is the one that does not belong to the group, तो उसमें से ऐसा कौन सा है जो ग्रुप में बिलोंग नहीं होता, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात करें ऑप्शन नंबर एक की, तो डी है, डी के बाद क्या परसेंटेज है, फिर इसके बाद क्या पी है। तो आ जाओ भाई, ठीक है, डी ये रहा, डी के बाद क्या परसेंटेज है और उसके बाद क्या पी, तो उसका मतलब है एक नंबर छोड़ के उन्होंने क्या लिखा हुआ है, इस तरीके से लिखा है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ वन, फिर क्या है प्रोडक्ट है और फिर सेवन, ठीक है। तो वन है तो वन के बाद क्या है प्रोडक्ट है और फिर क्या है सेवन, ठीक है। यहाँ पे एक नंबर का गैप था, यहाँ पे एक नंबर है और यहाँ पे एक नंबर का गैप नहीं है, फिर भी हम देख लेते हैं, ठीक है, कभी ऐसा ना हो कि बाकी सारे इसी को फॉलो कर रहे हो। उसके बाद क्या है आई है, एट द रेट है और वन है, ठीक है। आई देखो कहाँ पे है, आई कहाँ है, इसको रफ कर देते हैं, ठीक है। आई ये रहा मेरे पास, आई के बाद क्या एट द रेट और उसके बाद क्या है वन है, ठीक है। तो यहाँ पे भी कितना है, एक एक का गैप है, ठीक है। उसके बाद क्या है मेरे पास यू है, उसके बाद डॉलर है, उसके बाद टू है भाई, ठीक है। तो यू कहाँ है भाई हमारे पास, यू देखो फटाफट, ठीक है। यू कहाँ है हमारे पास, यू रहा, यू डॉलर और टू, एक एक का गैप है, मतलब ये भी सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है, ये भी सेम पैटर्न, ये भी और ये भी क्या करेगा सेम पैटर्न फॉलो करेगा। देखो फाइव ए और क्या हो जाएगा ओ, इसका मतलब है जो ऑप्शन नंबर बी जो कि हमारे पास वन प्रोडक्ट और सेवन, ये इन चारों से बिल्कुल अलग है, क्योंकि वो चार एक ही चीज फॉलो कर रहे हैं और जो वन प्रोडक्ट आई और क्या है सेवन वो बिल्कुल अलग है। तो ये ओड वन आउट हमने देखा। तो ये हमारे पास क्वेश्चन बहुत आते हैं, अगर आपके पास तीन से चार क्वेश्चन आपको सीरीज में देगा इस अरेंजमेंट में, तो उसमें से एक हंड्रेड परसेंट ऐसे वो आपको पूछेगा ही कि पाँच है, पाँच में चार एक जैसे फॉलो कर रहा है, तो उसमें से एक बताना आपने जो फॉलो नहीं कर रहा उनको पैटर्न को, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा भैया। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। इस तरीके से करें नेक्स्ट, ठीक है। ट्राई करो, आप पढ़ो उसको। जो भी मैं क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, आपने क्या करना है, वीडियो को पॉज करना है और उसको पहले ट्वेंटी या थर्टी सेकंड आपने पहले क्वेश्चन खुद पढ़ना है, फिर ट्राई करना है और उसके बाद देखना है ना। करें शुरू। क्या बोला देखो, how many, how many symbol are there, कि आपके पास how many symbol are there, how many symbol are there between the second perfect square, second perfect square. अब बात आती है परफेक्ट स्क्वायर की नंबर्स। मैंने वही बोला आपकी नंबर्स की नॉलेज आपको होनी चाहिए। नंबर्स में परफेक्ट स्क्वायर की बात हो रही है, तो परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, जो किसी न किसी के स्क्वायर हो, ठीक है। जैसे हमारे पास क्या है वन परफेक्ट स्क्वायर है, किसका वन का, फोर है, फोर है जी, उसके बाद क्या है नाइन है, उसके बाद क्या है सिक्सटीन है और उसके बाद क्या है ट्वेंटी फाइव है। ये क्या है हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। फ्रॉम the left hand, कि लेफ्ट हैंड से second square and first perfect cube from the right hand. तो परफेक्ट क्यूब क्या होता है, वन है, ठीक है, नाइन परफेक्ट नाइन तो नहीं होगा हमारे पास। उसके बाद क्या होगा, परफेक्ट क्यूब हमारे पास एट हो जाएगा, एट के बाद क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर। ये क्या हमारे पास परफेक्ट क्यूब है, ठीक है। तो हमने क्या देखना है कि how many symbol are there between the second perfect square, तो perfect square from the left hand, ठीक है। ये आपके पास लाइन है तो ये क्या होगा आपका लेफ्ट हैंड होगा और ये क्या होगा राइट हैंड होगा। तो लेफ्ट हैंड से आपने काउंटिंग करनी है और कौन सा देखना है सेकंड परफेक्ट स्क्वायर। तो अगर मैं देखूँ तो पहला परफेक्ट स्क्वायर ये आ गया नाइन, नाइन आ गया, उसके बाद क्या आ गया फोर, क्या आ गया फोर। तो फोर क्या है, किसका होता है फोर, फोर किसका होता है टू का स्क्वायर होता है, ये परफेक्ट स्क्वायर आ गया हमारे पास, ठीक है। तो इसका यहाँ से देखा हमने, ठीक है। उसके बाद इधर से आ जाओ, question mark two perfect cube नहीं होता, नहीं होता, सी हैशटैग एट, एट होता है टू का। उसके बाद यू, ये पहला आया, इसमें से भी किसने देखना हमने फर्स्ट परफेक्ट क्यूब, यही देखना ना, फर्स्ट परफेक्ट क्यूब यही देखना। तो दो और चार के बीच में कितने सिंबल है, दो और चार के बीच में कितने सिंबल है, उसने यही बोला आपको, ठीक है। तो काउंट करो आप, सिंबल काउंट कर देना, तो सिंबल हमारे पास कितना आ जाएगा एक दो तीन और क्या आ जाएगा चार, कितना आ जाएगा चार। तो क्या आ जाएगा हमारे पास आंसर मोर देन थ्री, क्या आ जाएगा मोर देन थ्री आ जाएगा, ठीक है बच्चों, क्लियर है। देखो आसानी है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। आपका क्या है, आपको अगर बेसिक नॉलेज है नंबर्स की और अल्फ़ाबेट्स की तो ये क्वेश्चन बड़े जल्दी हो जाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको जब लास्ट वीडियो में डिस्कशन किया था तो हमने यही बोला था कि आप पहले जो ऐसे मिसलेनियस चैप्टर हैं उनको कंप्लीट कर लो तो आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होएगा, आपको ये नहीं लगेगा कि हाँ भाई मुझे तो कुछ नहीं आता। आप ये चैप्टर करो, ये नहीं है कि बिल्कुल ही आसान है, ऐसा नहीं है, बट बाकियों से आसान है, ठीक है। बेसिक आपका कंप्लीट करेंगे, क्लियर है। तो ये चीज़ हो गया हमारे पास, ठीक है। तो मोर देन क्या हो गया हमारे पास थ्री हो गया भाई, ठीक है। देखो नेक्स्ट वीडियो पॉज करो, उसको देखो बीस सेकंड, देन शुरू करो। करें क्या बोला देखो, how many such vowels are there, ये आपको क्या बताना है, how many such vowels are there in the given sequence, जो हमारे पास सीक्वेंस गिवन है, which have a symbol immediate left और राइट, कि ऐसे कितने वोवेल्स है हमारे पास जिनके लेफ्ट या राइट में क्या है हमारे पास, क्या है हमारे पास विच हैव सिंबल, कि उनके लेफ्ट या राइट में सिंबल है, लेफ्ट या राइट, या तो राइट में अगर ऐसा बोलता कि राइट में तो हम राइट वाले देखते, लेफ्ट वाला बोलता तो लेफ्ट में, अगर एंड बोलता तो हम ऐसा देखते कि भाई जैसे ये हमारे पास आई है ना तो इसके लेफ्ट में भी एक सिंबल होना चाहिए जैसे हैशटैग है, और ये राइट में, राइट में भी होना चाहिए था, लेफ्ट में भी होना चाहिए था, बट उसने बोला कि या तो लेफ्ट में और राइट में कोई सा भी चलेगा, ठीक है, इस तरीके से। तो तीन चीजें पूछ सकते हैं, अकेला right, only right, only left, या एंड, ये एंड वाला है, और हमारे पास ये क्या बोला इसने और वाला है। और वाले में क्या है कि अगर ये आई है इसके ये भी काउंट होएगा, और ये हमारे पास अगर क्या बोलते यू है और यू के राइट में हो लेफ्ट में होता है हैशटैग तो ये भी काउंट होएगा, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो देखो आप करो, देखो कितने हैं।
सबसे पहले आ जाओ वोवेल्स, वोवेल्स देखो कहाँ कहाँ पे है, ठीक है। सबसे पहले वोवेल्स क्या है हमारे पास, ई ये रहा, उसके बाद क्या है ए ये रहा, उसके बाद क्या आई ये रहा, ओ भी है, ठीक है जी, और कौन सा है, इधर आ जाओ, और कोई है नहीं है ना, यू क्या है हमारे पास, यू है। ये वोवेल्स हमारे पास। वोवेल्स क्या होता है आपको, ठीक है, पता है ना, बाकी जो आपके वोवेल्स होते हैं वो क्या होता है, ए आई आई ओ और यू, ये हमारे पास पांच वोवेल्स होते हैं, ठीक है। तो पांच वोवेल्स देखा हमने, ई है, ठीक है जी, ए है, उसके बाद और देख लो कोई मिस तो नहीं हो गया, ए हो गया, ओ हो गया, आई हो गया, डब्ल्यू एस एफ एस और यू हो गया, ठीक है। इसके लेफ्ट राइट में है, है तो ये काउंट होएगा, ठीक है। ए के है, ये भी काउंट होएगा, ओ के ये भी काउंट होगा, ओ के लेफ्ट या राइट में, ठीक है। आई के, आई के में तो कुछ नहीं है ना, आई के देखो लेफ्ट में नंबर है और राइट में क्या है, अल्फाबेट है, तो ये काउंट नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद आ जाओ यू, यू के में भी क्या होगा, काउंट नहीं होगा, क्योंकि यू के लेफ्ट में ऐसे देखो और नंबर राइट में क्या है हमारे पास एट है, तो हमारे पास कितने हुए, सिर्फ तीन, कितना हुए हमारे पास, तीन हुए, है ना, सिंपल है ना। तो कुछ नहीं करना था आपने, सिर्फ वोवेल्स देखने थे और वोवेल्स के लेफ्ट या राइट में देखने थे कि कितने हैं कितने नहीं है, सिंपल। देखो नेक्स्ट, वीडियो को पॉज करो बीस सेकंड तक, उसके बाद क्वेश्चन को रीड करो, ठीक है। मेनली क्या है ना, जैसे आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको क्वेश्चन को रीड करना आएगा, वो आपके माइंड में इमेज बन जाएगी पहले से ही कि हाँ ये क्वेश्चन पहले से मेरे माइंड में है। आप क्वेश्चन को रीड करोगे तो आपके पास जल्दी से होएगा, <laughs> ठीक है। आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो क्वेश्चन को समझने में टाइम लगता है आपको, ठीक है। वही टाइम सेव करना है अपने ना, ठीक है। उसको पढ़ो, माइंड को आदत डलवाओ कि हाँ भाई ये क्वेश्चन आया, ये मैंने पढ़ा हुआ है, इसको ऐसे काम करना है इस तरीके से ना। क्या बोला देखो, <clears throat> if all the consonant and the symbols are draw, कि सारे कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट क्या होंगे, ए ई आई ओ यू को छोड़ के जितने भी अल्फाबेट है हमारे पास, ठीक है, उन सबको जो 21 अल्फा 26 होता है, 26 में 5 वोवेल्स हो गए, 21 क्या कॉन्सोनेंट हो गए, उनको अगर, अ, वोवेल्स को छोड़ के जो कॉन्सोनेंट है और जो सिंबल्स है आर ड्रॉप, ड्रॉप मतलब इसमें से हटा दे from the given sequence, then which of the following element will be 9 from the left end, कि कौन सा हमारे पास लेफ्ट एंड से नाइन, नाइन होएगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या, ये कॉन्सोनेंट है, इसको ड्रॉप करना पड़ेगा, ये कॉन्सोनेंट है, इसको ड्रॉप करना पड़ेगा, और क्या क्या ड्रॉप करना है, सिंबल, तो ये 9 है, 9 आएगा, ठीक है जी। ये ड्रॉप करना पड़ेगा, ई वोवेल्स आएगा, बिल्कुल आएगा, उसके बाद 4, 4 आएगा, बिल्कुल आएगा, सिंबल हटा दिया, प्लस क्या आएगा, 5 आएगा, बिल्कुल आएगा, डी हटा दिया, कॉन्सोनेंट है, ए आएगा, बिल्कुल आएगा, वोवेल से, ठीक है, सिंबल हटा दिया, ठीक है, ओ आएगा, बिल्कुल आएगा, पी हटा दिया, बिल्कुल हटा दिया, नंबर आएगा, 3 आएगा जी आएगा, वोवेल्स आएगा, आएगा, जी हटा दिया, हटा दिया, सिंबल हटा दिया, हटा दिया, कॉन्सोनेंट हटा दिया, नंबर आएगा, 1 आएगा, आएगा, कितने हो गए देखो, 3, 3 6 और 3 9 हो गए ना।
हमने कौन सा पूछा था, नाइन ही पूछा था उसने। क्लियर है, आपने आगे पूरा नहीं करना क्वेश्चन को। नाइन लेफ्ट हैंड से पूछा, अगर राइट हैंड से पूछता तो मैं राइट हैंड से स्टार्ट करता, ठीक है। यही चीजें आपने छोटी छोटी सी ना क्लियर रखनी है। उसने बोला लेफ्ट हैंड से तो हमने लेफ्ट हैंड से स्टार्ट किया, उसने बोला राइट हैंड से तो हम राइट हैंड से स्टार्ट करेंगे, और जितने तक करेंगे जितने तक उसने पूछा है, ठीक है। तो उसने कितने तक पूछा था, नाइन्थ तक पूछा था, तो हमने नाइन ही किया, इसको वो ड्रॉप करा, कॉन्सोनेंट को ड्रॉप करा, नंबर को लिखा, सिंबल को ड्रॉप करा, वोवेल्स को लिखा, और इस तरीके से लिखा। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, तीन के बाद क्या था वन, है ना, तीन के बाद आई था, सॉरी, फिर क्या है वन। तो आंसर क्या होगा हमारे पास, बी आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बी आंसर, वन आंसर हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है, करें नेक्स्ट। ओके, इसका लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का क्या बोला, how many vowels are between the first even, first even number from the left hand, कि लेफ्ट हैंड से first even number and first odd number from the right hand, कि आपके पास ये लेफ्ट हैंड है और ये राइट हैंड है, यहाँ से जो फर्स्ट नंबर आएगा हमारे पास कौन सा, इवन नंबर, कौन सा इवन नंबर, और राइट हैंड से आपके पास फर्स्ट ओड नंबर, फर्स्ट क्या है मेरे पास ओड नंबर। तो फर्स्ट इवन नंबर मैंने क्या बताया आपके पास, वैसे तो फर्स्ट इवन नंबर जीरो होता है, जीरो भी इवन में ही आता है, बट जीरो तो इसमें नहीं है, तो हमारे पास जो फर्स्ट इवन नंबर हम किससे लेते हैं, टू से लेते हैं, ठीक है। और फर्स्ट ओड नंबर क्या होता है हमारे पास, वन, क्या होता है वन, ठीक है। तो आपने ये क्वेश्चन खुद करना है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया लेफ्ट हैंड से आपने फर्स्ट इवन नंबर टू है, और हमारे पास फर्स्ट इवन नंबर मतलब फर्स्ट इवन नंबर वैसे टू होता है, बट इस सीरीज में देखना है हमने फर्स्ट इवन नंबर कौन सा आया, ठीक है, इस तरीके से first odd number from the right hand. तो ये क्वेश्चन आपने खुद करना है और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। क्लियर है, ठीक है। ये हमारे पास नेक्स्ट सीरीज है। तो आपने देखा कि लास्ट जो सीरीज थी उसमें हमारे पास मैंने पांच क्वेश्चन करे और पांच के पांच डिफरेंट थे, ठीक है। तो आपने वही चीज़ देखनी है कि जो क्वेश्चन है वो टाइप्स क्या क्या पूछता है, वो आपको एक बार पता लगे तो आपके लिए it will be very easy. Clear. अभी हम ये वाली सीरीज देखते हैं, इसमें देखते हैं कितने टाइप का हमारे पास क्वेश्चन बन सकता है इस तरीके से ना, ठीक है। तो पढ़ो, आपको क्या बोला कि read the following alphanumerical symbol series. आज की जो वीडियो लेक्चर में है हमारे पास मोस्टली क्या है, अल्फान्यूमेरिकल सिंबल सीरीज वाला है, ठीक है। And the answer the question based on it, ठीक है, इस तरीके से। तो सबसे पहले क्या बोला देखो, if all the even digit are skip, कि सारे इवन डिजिट स्किप कर दे फ्रॉम the sequence, तो इवन डिजिट वही आगे कौन से आगे हमारे पास दो चार छः आठ, ठीक है, स्किप कर दे। Then which of the following element is fifth to the right of at the rate, कि एट the rate के फिफ्थ राइट में हमारे पास कौन सा होगा। तो सबसे पहले आप ये देखो एट the rate, ठीक है, इसको आप करने के देखो बेसिक से भी कर सकते हो, पहले सीरीज लिखो उसमें सारे इवन डिजिट लिख दो, एक नई सीरीज बन जाएगी, उसमें से आप देख सकते हो कि एट the rate के जो फिफ्थ राइट में कौन सा है। आपके पता है कि ये आप अगर है तो ये हमारा राइट होता है, ये क्या होता है लेफ्ट। सपोज ये मेरे पास एट the rate है यहाँ पे, तो मेरे को फिफ्थ दिख रहा है, एक दो तीन चार पाँच, कि यहाँ पे कौन बैठा हुआ है ना यहाँ पे, ठीक है। और उसमें आपने यहाँ से उठाना है, ये उठाया मैंने एट the rate, ठीक है जी। इसके बाद वाला उठा दो, उसने क्या बोला इवन डिजिट स्किप कर दो, तो दो हट जाएगा, उसके बाद क्या आएगा, तीन आएगा पहला, एल आएगा, ठीक है जी, पी आएगा, आएगा, नाइन आएगा, बिल्कुल आएगा, एट हट जाएगा, एट हट जाएगा ना, क्योंकि क्या है हमारे पास इवन डिजिट है, तो क्या आएगा हमारे पास ए, क्या आएगा ए, तो ए क्या देखो एक दो तीन चार पाँच, फिफ्थ राइट पे, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपने पूरी सीरीज नहीं करनी है, आपने उसने बोला एट द रेट पे बोला है तो एट द रेट से स्टार्ट किया, लेफ्ट बोलते तो लेफ्ट में देखते, राइट बोला है तो राइट में देखा आपने, क्लियर है। ज़्यादा कुछ नहीं है, इसमें बड़े आसान है, आपको आसान लग रहे होंगे, ठीक है, इस तरीके से ना, ठीक है। देखो अगला करके, ठीक है, देखो क्या बोला, what is the sum, what is the sum, what is the sum of the second prime number, second prime number from right hand and the third composite number from the left hand, ठीक है। तो प्राइम नंबर मैंने आपको पहले बताया, प्राइम नंबर क्या होता है, two three five seven eleven thirteen, ये क्या है हमारे पास प्राइम नंबर है, ठीक है। कंपोजिट नंबर क्या होंगे हमारे पास, जिनके मोर देन टू फैक्टर हो, जैसे फोर हो गया, ठीक है, फोर का फैक्टर क्या होगा, वन भी होता है, टू भी होता है, फोर भी होता है, सिक्स हो गया, एट हो गया, ये क्या सारे हमारे पास कंपोजिट नंबर है, ठीक है। तो उसने बोला है कि second prime number from the right hand, तो राइट हैंड हमारे पास सी है, तो भैया आज पहले ये क्या पाँच, ये फर्स्ट प्राइम नंबर होगा, उसके बाद आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ये एट, एट क्या होता है वो इवन, इवन के बाद नाइन क्या होता है ओड होता है, ये आ जा ये आ जा, और फिर कितना आ गया तीन, तो ये क्या है मेरे पास प्राइम नंबर है second from the right hand, right hand से मेरे पास सेकंड आ गया भैया, ठीक है। उसके बाद उसने क्या बोला है, third composite number from the left hand, तो देखो लेफ्ट हैंड से सिक्स होएगा नहीं होगा बताओ, सिक्स होगा नहीं होगा, अभी बताया मैंने आपको कि ऐसा नंबर जिसके मोर देन टू फैक्टर हो, तो सिक्स होगा बिल्कुल होगा, क्योंकि सिक्स के फैक्टर क्या होता है देखो वन होता है, टू होता है, थ्री होता है और सिक्स खुद होता है, ठीक है। तो सिक्स होएगा बिल्कुल होएगा, सेवन, सेवन नहीं होएगा, क्यों नहीं होएगा, सेवन प्राइम नंबर है, उसके दो ही फैक्टर होते हैं, ठीक है। उसके बाद फोर होएगा बिल्कुल होएगा, फोर के बाद आ जाओ टू होएगा नहीं होएगा, थ्री होगा नहीं होएगा, क्या होगा नाइन, क्या होगा नाइन, नाइन के फैक्टर क्या होते हैं देखो वन भी होता है, थ्री भी होता है और नाइन खुद भी होता है, तो मोर देन टू फैक्टर आ गए, ठीक है। तो उसने क्या बोला था देखो एक बार दोबारा पढ़ते हैं कि what is the sum of the second prime number, तो सेकंड प्राइम नंबर क्या है हमारे पास, पहला प्राइम नंबर फाइव है, सेकंड प्राइम नंबर क्या है, सेकंड प्राइम नंबर क्या था पी, प्राइम नंबर क्या था तीन, तो क्या था तीन। और अगर हम लेफ्ट हैंड से बात करें उसका कंपोजिट नंबर पहला फोर था, सॉरी सिक्स था, फिर फोर था और फिर क्या था नाइन, तो ये कंपोजिट नंबर इन दोनों का सम कितना हो जाएगा ट्वेल्व, कितना हो जाएगा ट्वेल्व, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व, ट्वेल्व नहीं है तो क्या हो जाएगा नन ऑफ these, क्या हो जाएगा नन ऑफ these हो जाएगा, ठीक है। तो ये वही क्वेश्चन कर सकता है, वही बच्चा क्वेश्चन कर सकता है जिसका क्या हो आपके बेसिक क्लियर हो। और बेसिक के लिए मैंने आपको बताया कि आपको अगर बेसिक क्लियर करना है तो मैं आपको बताऊंगा वो कैसे होएगा, ठीक है। ठीक है, वीडियो के लास्ट में हम देखेंगे बेसिक आप कैसे क्लियर करना है, ठीक है। ये क्लियर है, ठीक है, simple, second prime number from the right hand और third composite number from the left hand, ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, देखो अगर करके आप ये आप खुद करो, ये सबसे आसान क्वेश्चन होता है, इसमें आपको सिर्फ क्या करना है, which of the following element is seventieth from the left hand, की लेफ्ट हैंड से आपने सेवेंटियथ। इसमें जो ये वाले क्वेश्चन होते हैं बच्चों, इसमें क्या होता है कि हमारे पास है ना सिली मिस्टेक होती है कि हम काउंट कर रहे हैं, हमने सत्रह काउंट करना था, सोलह हो गया, अट्ठारह हो गया, तो ये वाले क्वेश्चन में आपने जल्दी नहीं करनी है, आपने धीरे धीरे से काउंट करना है, इतने भी धीरे नहीं करना है कि वो निकल ही जाए। हाँ, बट ये है कि एक बार रीचेक कर लेना अपना, क्योंकि सिली मिस्टेक हो जाती है कभी कभी इन क्वेश्चन में। ठीक है, तो आप देखो उसका आंसर क्या आएगा ना। ठीक है जी, काउंट करना है आपने seventeen from the left hand, देखो कितना होगा तीन, आप तीन तीन की पेयर कर सकते हो, स्क्रीन पे आप देखिएगा, आप थोड़ा पास जाके देखो, तीन तीन छः कितना हो गया, नौ बारह पंद्रह और सत्रह, तो क्या होगा हमारे पास नाइन। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा नाइन। ठीक है, इस तरीके से आप देख लेना, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह सोलह और एक सत्रह। ठीक है, इस तरीके से ये देखो करके क्या बोला, देखो four of the following five are alike. ये क्वेश्चन देखो कौन सा है, सबसे पहले वाला क्वेश्चन है जो हमने करा था, उसमें मैंने क्या बोला था, ओड वन आउट आपको आएगा ही आएगा हंड्रेड परसेंट, कोई भी तरीका हो। ठीक है, तो देखो उसको करके क्या बोला कि फोर, बस आपने जहाँ चीज देखा ना which of the following five are alike, बस आपको पता होना चाहिए कि हाँ वो क्या पूछेगा आपसे, ओड वन आउट पूछेगा, तो आपने बस ज़्यादा पूरा नहीं बढ़ना, उसको वहीं से शुरू कर देना। ठीक है, तो उसको देखो कैसे करना। सबसे पहला ऑप्शन क्या हमारे पास सेवन स्टार के, तो देखो सेवन ये रहा स्टार, कितना गैप है, एक है। ठीक है, उसके बाद क्या है के, के कहाँ है, के इसके पास ही बैठा है, ओके। तो ये क्या हुआ, उसका लेफ्ट वाला के, के सेवन के लेफ्ट वाला इधर आ गया और एक गैप है। ठीक है, अगला क्या देखो एल नाइन थ्री, एल कहाँ है हमारे पास, एल तो पहले बिल्कुल एक, एक छोड़ के है और ये क्या है उसके पास है। ठीक है, ये दोनों एक जैसे हैं। जे एट द रेट फोर कहाँ है जे भाई, आ जाओ, जे ये रहा, ये एक गैप है और एक छोड़ के, ठीक है, ये भी इसके जैसा है। क्लियर है, पैटर्न आपको सेम होना चाहिए। उसके बाद क्या आ जाओ, डॉलर यू टी, डॉलर कहाँ है भैया, डॉलर डॉलर ये आ गया, डॉलर एक छोड़ के टी, तो ये भी है, तो बचा ये, इसको चाहिए देख लो एक बार, वाई ठीक, ऊपर कैप है और ए है, तो वाई कैप, एक गैप होना चाहिए था, क्या होना चाहिए, एक गैप होना चाहिए था, तो ये नहीं होएगा, तो आंसर हमारा क्या होगा, ये आंसर नहीं होएगा। सिंपल इस तरीके से आपने बस कुछ नहीं करना, पैटर्न सेम होना चाहिए, बाकी सब में एक में पैटर्न अलग होना चाहिए आपको। ठीक है, इस तरीके से।
हो गया ना ये वाला, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे करते हैं, ठीक है। देखो मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा बिल्कुल भी, इधर उधर की बातें करके। हम यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई करेंगे, पढ़ाई मतलब पढ़ाई करेंगे और उसको अच्छे से करेंगे, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन लेके आएंगे, ठीक है। देखेंगे कि जो पैटर्न चल रहा है आजकल बैंकिंग में उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो आप बने रहिए, जो भी आपके दोस्त प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको शेयर करें उनके साथ, ठीक है, और तैयारी करते रहे अपने, ठीक है। टाइम वेस्ट ना करें कहीं पे भी ना, क्योंकि ऑनलाइन का सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक्स है वो ये है कि आपको कभी कभी ना टाइम वेस्ट कराते हैं कुछ, आपको देखते ही हो यूट्यूब पे, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो देखो नेक्स्ट क्या बोला, if all the letter are skip, सारे लेटर स्किप कर दिए, सारे लेटर स्किप कर दिए, ठीक है जी, from the given sequence then which of the following which exactly between percentage और हैशटैग। तो परसेंटेज और हैशटैग के बीच में कौन सा आएगा, ठीक है। तो पहले परसेंटेज और हैशटैग ही ढूंढ लो, ठीक है। ये रहा परसेंटेज और हैशटैग क्या है, ये रहा, है ना। बाकी से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। यही चीजें आपने सीखनी है कि बाकी से हमें कोई मतलब नहीं है, हमने सिर्फ परसेंटेज और हैशटैग के बीच वाले देखने हैं। तो उसके बाद आ जाओ, ये आएगा, बिल्कुल आएगा जी, फोर आएगा, फोर आएगा जी, जे स्किप कर दे, ये स्किप कर दिया, एट the rate आएगा, आएगा, टू आएगा, आएगा, तीन आएगा, आएगा, एल पी खत्म, नाइन और एट आएगा, एट आएगा, ए खत्म, तो ये खत्म, और हमारे पास हैशटैग और यहाँ पे क्या आ गया, परसेंटेज, है ना, इस तरीके से। क्योंकि लेटर स्किप करे, सिंबल स्किप नहीं किया ना नंबर स्किप किया, ठीक है, इस तरीके से। अब उसने क्या बोला था, then which of the following is exactly between, between exactly between देखो क्या है, all the letter exactly, exactly between ना, तो कितना है, तीन और तीन छः, पूरे पूरे आ रहा है, तो परसेंटेज आया, ठीक है। अच्छा ये भी तो है ना, सॉरी ये भी तो होगा ना, ये स्टार भी काउंट होगा, ठीक है। कितने हैं देखो, तीन ये रे, तीन ये रे, सात है ना टोटल। देखो पहले क्या स्टार है, फिर फोर है, फिर एट the rate है, फिर टू है, थ्री नाइन, तो तीन इधर तीन इधर, तो एग्जैक्टली बिटवीन क्या आ जाएगा हमारे पास, टू आ जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, टू हो जाएगा, ठीक है। तो हमने सिर्फ परसेंटेज और हैशटैग के बीच में देखना था, तो हमने पहले वो लिख लिए, और एग्जैक्टली के बिटवीन क्या आएगा हमारे पास, टू आ जाएगा, क्योंकि टोटल सात नंबर आए तो तीन इधर तीन इधर। ऐसा तो नहीं होगा कि यहाँ पे चार नंबर आ जाए तो एग्जैक्टली बिटवीन तो हम नहीं बता सकते फिर कौन सा आएगा, ठीक है। इस तरीके से कोड में ही आएंगे हमारे पास। देखो भाई वीडियो पॉज करके करो उसको, कॉपी पेन आपके हम हमेशा होगा, जब भी आप वीडियो देखोगे तो कॉपी पेन हमेशा साथ रखना कि जैसे ही मैं क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लेके आऊँ तो मैं बीस सेकंड आपको, बीस तीस सेकंड आपको टाइम दूंगा, तो आपने वो करना है। उस बीस तीस सेकंड में मैं इधर हो जाता हूँ, आप करो, ठीक है। बीस तीस सेकंड में आपने करना है और उसके बाद फिर देखना है कि हाँ मेरा आंसर आ रहा नहीं आ रहा, फिर आंसर मैच करना आपने, ये आपका रहना चाहिए। अगर आप देखो सिर्फ वीडियो को सुनोगे तो ये मैथ और रीजनिंग ऐसे है कि आपके पास सुन के काम नहीं होगा, आपका जीएस और इंग्लिश नहीं है कि आप बस सुनते रहोगे, हाँ ठीक है माइंड में स्टोर होता चल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको काम करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ती है, ठीक है। तो प्रैक्टिस करनी है आपने, और वो कैसे करनी है कि आपने क्या है कॉपी पेन हमेशा साथ रखना है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है।
क्वेश्चन तो आपने नोट डाउन करने ही, ठीक है, क्योंकि आपको बाद में मिल जाएगा सब चीज़ें, ठीक है। क्या बोला देखो, how many such digit are there in the given series, कि पूरी जो गिवन सीरीज में ऐसे कितने डिजिट है in the series which of the when subtracted from following digit give as a result. अच्छा देखो दो चीज होती है, एक तो फॉलोइंग होता है, ठीक है जी भैया, मैं आपको बता देता हूँ, एक तो फॉलोइंग होता है, एक प्रीसीडिंग होता है, ठीक है। फॉलोइंग का मतलब है जैसे मैं बोल लूँ कि सेवन और ये आ, ये क्या है हमारे पास ए है, तो इसको क्या बोलूँगा, सेवन इज फॉलोड बाय, इसको मैं क्या बोलूँगा, seven is followed by A, इसको ये मतलब होगा इसका। अगर आपको ये लिखा रहा है कहीं पे seven is followed by A, तो इसको ऐसे लिखेंगे सेवन को कि सेवन को फॉलो कौन कर रहा है, ए। अगर इसी चीज को इस तरीके से लिखे seven is preceded by A, क्या लिखे seven is preceded by A, तो इसका मतलब ये ऐसा आएगा कि सेवन से पहले ए आएगा, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन नहीं होना, इसमें कंफ्यूज होते रहते हैं, ठीक है, तो इसको याद रखना इस तरीके से ना। तो फॉलोइंग बाय मतलब बैक वाला, ठीक है, और प्रोसीड मतलब पहले प्रोसीड, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। इसको याद रखना अब ना, इसको लिख लेना कहीं पे ना, कॉपी पे ना, साइड में ना, नोट करके ना, ठीक है। अब उसने क्या बोला, फॉलोइंग वाला बोला, उसने बोला कि कितने डिजिट ऐसे हैं जो फॉलोइंग डिजिट से, मतलब उस अपने पिछले वाले डिजिट से सब्ट्रैक्ट करने पे क्या आंसर दे, वन आंसर दे, ठीक है। तो जैसे सिक्स है तो सिक्स को फॉलो कौन कर रहा है, सेवन, तो इसको अगर सब्ट्रैक्ट करे तो कितना दे रहा है, वन दे रहा है, ठीक है। सेवन को एट माइनस करके वन दे रहा है, ऐसे तो ये भी है, एट को नाइन दे रहा है, ये नहीं दे रहा, ये नहीं देगा, ये भी नहीं देगा क्योंकि माइनस वन आएगा ना, ये भी नहीं देगा, ये भी नहीं देगा, ये भी नहीं देगा, ये देगा, बिल्कुल देगा, एट देगा ना, ठीक है। ऐसे काउंट करना है। तो देखो कितने हो गए, एक दो तीन, तो यही हो गए, तीन ये, तीन दो पाँच, तीन नहीं होगा, फोर नहीं होगा, नन भी नहीं होगा, तो मोर देन क्या लगा देंगे हम, फोर आंसर लगा देंगे, क्योंकि चार से तो ज़्यादा ही है ना। देखो यहाँ पे भी आएगा, आएगा बिल्कुल, ठीक है। और देखो अब आ, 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 आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यहाँ पे ये भी नहीं है, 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 ये ये है, ठीक है, इस तरीके से। तो मोर देन क्या आ जाएगा, फोर, कि ऐसे चार से ज़्यादा डिजिट है जिनको उसके फॉलोइंग डिजिट से अगर हम सब्ट्रैक्ट करें तो आंसर क्या आएगा हमारे पास, वन आएगा, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। <clears throat> समझ गए ना फॉलोइंग और प्रोसीडिंग में डिफरेंस, ठीक है। ये फॉलोइंग है, eight is followed by eight और eight is preceded by A, तो ये क्या है, प्रीसीडेड है, ठीक है। देखो क्या क्या बोला, देखो which of the following numbers will be obtained from the 18th number from the right end, ठीक है। Which of the following number will be obtained when the 18th number, 18वां number from the right end is added to the 90th number from the left end, ठीक है भाई। तो मैंने क्या होता है आपका, ये राइट है आपका और ये क्या है आपका लेफ्ट है, तो पहले राइट काउंट को, राइट कौन सा करना है, 18, तो क्या हो गया तीन तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह और पंद्रह तीन अठारह। तो क्या आया मेरे पास? सेवन। ये क्या है? एट्टी एंथ आया मेरे पास, राइट आया भैया, है ना। उसके बाद क्या बोला है आपको? Ninetieth from the left end. तो इधर से आ जाओ, तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह और एक उन्नीस। ये क्या है? लेफ्ट आया। तो राइट से सेवन आया था, लेफ्ट से एट आया था, दोनों को ऐड किया तो कितना हो गया हमारे पास? फिफ्टीन। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाले आसान होते हैं, बट सिली मिस्टेक होते हैं। सिली मिस्टेक क्या होती है? काउंटिंग में। तो काउंटिंग बस ध्यान से करना है इस वाले क्वेश्चन में, ठीक है। ये माइंड में बिठा लो कि जब भी ये वाला क्वेश्चन आएगा तो मेरे को काउंटिंग थोड़ा ध्यान से किया, प्रिकॉशन करना है इसमें ना, ठीक है। नहीं तो ये थोड़ा सा अगर आगे पीछे हो तो गलत, ठीक है, इस तरीके से। क्लियर है? अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा फास्ट चला तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, नेक्स्ट टाइम फिर थोड़ा स्लो कर लेंगे, बट आई डोंट वांट कि आपका टाइम वेस्ट हो, क्योंकि इतने कुछ है नहीं इसमें, ईजी ईजी से है, ठीक है। आपको प्रैक्टिस ही करनी है, ठीक है। तो टाइम वेस्ट हम करेंगे नहीं, हम प्रैक्टिस करते रहेंगे, आप भी फ्लो में रहोगे, ठीक है, आप कोई बोर नहीं होगे बीच में, ठीक है, कि ये नहीं कि मैं बकवास कर रहा हूँ बीच में कुछ भी कर रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से ना, ठीक है। देखो करके क्वेश्चन क्या बोले, देखो how many odd numbers are there. Odd number क्या होते हैं भैया? ओड नंबर्स जो दो से डिवाइड नहीं होते, कि how many odd number are there in the numeric series which are immediately preceded, आगे ना preceded by a number which is a perfect cube, कि ऐसे कितने, how many odd number are there. अच्छा ओड नंबर पूछे हैं कि how many odd number there, इस सीरीज में कितने ओड नंबर ऐसे हैं which are immediately preceded by a number, और वो नंबर क्या है एक, which is a perfect cube. क्या है हमारे पास? एक परफेक्ट क्यूब है। परफेक्ट क्यूब क्या क्या होता है भैया? एक होता है, एक के बाद क्या होता है? एट होता है, फिर ट्वेंटी सेवन होता है, सिक्सटी फोर होता है। ये क्या होता है हमारे पास? परफेक्ट क्यूब होते हैं, ठीक है। तो परफेक्ट ढूंढ पहले क्या आएगा? एक आ गया परफेक्ट क्यूब, तो एट आ गया, एट आ गया, एट आ गया, एट आ गया, एट आ गया और एट आ गया, ठीक है। अब उसके देखो eight, how many odds number there in which are immediately preceded, तो ये ओड नंबर है, ओड नंबर है, ठीक है, एक ये हो गया ओड नंबर है, एक ये हो गया दो, उसके बाद ये ओड है, ओड है, ठीक है जी, ये ओड है, चार हो गए, पाँच, छः और सात, ठीक है, इस तरीके से। देखो अगर कहीं पे ऐसा होता बट ऐसा नहीं आया, सपोज ये एट होता यहाँ पे एक और, और इसके बाद फोर होता, तो ये तो परफेक्ट क्यूब है बट ये ओड नहीं है, तो इसको काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये इवन नंबर है। हमने उसने बोला कि वही ओड नंबर बताने जिनसे पहले परफेक्ट क्यूब आए, तो हमने सारी ओड है वैसे तो इस क्वेश्चन में, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? सेवन हो जाएगा। बट ये समझ गए ना अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि अगर सपोज ये सीरीज ऐसे होती कि एट होता फिर फोर होता, तो इसको काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये ओड नंबर नहीं है। उसने बोला ओड नंबर बताने हैं इस ये, वो वाले, इसका मतलब ये नहीं है कि जो एट के बाद सारे हमने नंबर देखने, सिर्फ वही देखने जो ओड हो, ठीक है, इस तरीके से। तो क्या हो जाएगा हमारे पास? सेवन हो जाएगा, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सात हो जाएगा भैया।
ठीक है। देखो नेक्स्ट, हम अल्फान्यूमेरिक की हमारी ये फर्स्ट लेक्चर है, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम थोड़े से और वेरिएशन, ठीक है, कि इनको हट के दूसरे टाइप के क्वेश्चन अल्फान्यूमेरिक में से कैसे आएंगे, ठीक है। आपके ना क्वेश्चन की जो वेरिएशन है वो टोटली कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से इन लेक्चर में, ठीक है। उसके बाद क्या बोला देखो, when two is subtracted from all the odd number, कि जो भी हमारे पास सारे ओड नंबर है उसमें से दो सब्ट्रैक्ट कर दे, one is subtracted from the all the even numbers, even numbers में से वन माइनस कर दे, then which of the following will be the sixteen, सोलह फ्रॉम the right hand, ठीक है। ट्राई करो उसको, बीस सेकंड आपके पास। देखो अगर आप इस क्वेश्चन को ऐसे करो कि two is subtracted from odd number, पहला क्या है और one is subtracted from even, इसको फाइव लिख रहे हो, इसको फाइव लिख रहे हो, इसको सेवन लिख रहे हो, इसको सेवन लिख रहे हो, तो भैया आप कर सकते हो, इसमें कोई डाउट नहीं। बट हमें तो मतलब किससे सिक्सटीन्थ नंबर से, क्योंकि पोजीशन तो चेंज नहीं हो रही ना, उनकी पोजीशन तो फिक्स है, पोजीशन तो फिक्स है ना, तो sixteen number from the right hand, right hand ये रहा, तो कितना हो गया तीन, तीन छः नौ बारह पंद्रह और सोलह, इस नंबर से मतलब है। ये नंबर क्या ओड है और ओड वाले में से क्या माइनस करना है दो, तो इसमें से क्या माइनस करना है दो, तो पाँच आ जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास फाइव हो जाएगा, ठीक है। सिंपल दस सेकंड का क्वेश्चन था, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको तो है ना वेरिएशन देखनी है क्वेश्चन, हाँ क्या पूछा और किस तरीके से उसका आंसर देना, ठीक है। हमें सारों नंबर से मतलब नहीं है। देखो अगर पोजीशन चेंज होती तो फिर हमें करना पड़ता, ठीक है, बट पोजीशन चेंज नहीं है तो पोजीशन तो फिक्स है, तो हमने सिर्फ उसी नंबर से मतलब है जो पूछा है उसने, ठीक है। करें नेक्स्ट, देखो लास्ट क्वेश्चन करो, या आप इसको ट्राई करो खुद ही ना, मैं बता देता हूँ how many such even number are there in which immediately followed, कि कौन से इवन नंबर ऐसे जो परफेक्ट स्क्वायर से फॉलो है। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आपने क्या देखना है, कमेंट बॉक्स में देना है। दो क्वेश्चन बताए मैंने आपको, एक ये सबसे लास्ट और एक क्वेश्चन बीच में था, जिनके आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है। तो देखो ये हमारा I think हो रहा है नहीं हो रहा है, ठीक है, नहीं है, ठीक है। तो इसमें देखो हमने क्या करा है आपके क्वेश्चन ट्राई किया अल्फान्यूमेरिक के सिंबल्स वाले, ठीक है। तो अगर आपको बिल्कुल बेसिक से करना है, क्या करना है, बिल्कुल बेसिक से करना है, तो आप बेसिक से अगर आपको बिल्कुल पढ़ना है अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज बिल्कुल पक्का करना है कि जीरो से लेके आपने हायर लेवल तक करना है, तो आपने क्या करना है, abhipedia गूगल सर्च करना है, abhipedia पे यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। abhipedia पे आप क्लिक करोगे आपके पास ऐसा एक पेज आ जाएगा चूज एग्जाम का। आपने किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करो, जैसे अभी हम बैंकिंग सर्विस की कर रहे हैं, बैंकिंग सर्विस में आप कंबाइंड जो हमारे पास ये जो रहने वाला है, ये किस चीज़ का रहने वाला है, कंबाइंड बैंक एग्जाम्स का, ठीक है। तो अगर आपका इसको परचेज करना है तो कंबाइंड बैंक पीओ क्लर्क पे आपने जाना है भैया, ठीक है। उस पर जाके आपने वीडियो कोर्स पे जाके यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। तो वीडियो वीडियो कोर्स पे आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो उसमें आपने ये आपको 442 लेक्चर मिलेंगे, 442 रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे, ठीक है। और उसमें आपने यहाँ पे इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो ये आपके पास 442 जो कोर्स है इसमें आपको देखो 442 वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, 331 टेस्ट मिलेंगे, 72 पीडीएफ मिलेगी और पाँच हज़ार एक सौ, पाँच हज़ार एक सौ, एक सौ अट्ठाईस प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे, 5128 प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे, जिससे आप मास्टर कर सकते हो किसी भी चैप्टर में, ठीक है। ये कोर्स आपको दो दिन का ट्रायल फ्री है भैया, और ये कोर्स मात्र कितना है, जिसकी वैलिडिटी क्या है, देखो 1000 डे मतलब कितने 3 साल तक है, और ये क्या है हमारे पास बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, कोई भी आपको क्वेरी हो, ठीक है, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो आप वहाँ से कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। और इसमें आपको सब चीज़ मिलेगी, ठीक है, ठीक है। कोर्स डिटेल में आपको banking course design by selected candidate है, मैंने बताया 450 से वीडियो लेक्चर है बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। कोई भी आप बैंकिंग एग्जाम दे रहे हो, पीओ का दे रहे हो, क्लर्क का दे रहे हो, ठीक है, जो भी आरआरबी का दे रहे हो, इंश्योरेंस का दे रहे हो, एलआईसी का दे रहे हो, सारे एग्जाम्स के जितने भी रीजनिंग और बाकी सब चीज़ों का आपको है, मैथ का, रीजनिंग का, सब मिल जाएगा इसमें। 442, 450 लेक्चर है, ठीक है। तो इस तरीके से, ठीक है। तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। डेली करंट अफेयर क्विज हो जाएगा हमारे पास, 120 स्टडी नोट्स मटेरियल एवरी और प्रैक्टिस प्रीवियस क्वेश्चन जितने मैंने बताया आपके साथ, 5000 के अराउंड हमारे पास क्या है प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सब चीज़ मिल जाएगी, नहीं तो मैंने आपको बताया आपने करना क्या है, गूगल पे जाना है, abhipedia सेलेक्ट करना है, वहाँ पे अपना अपना एग्जाम सेलेक्ट करके combined banking course आपने सेलेक्ट करना है और आपको सब चीज़ें मिल जाएगी। दो दिन का फ्री ट्रायल है, आपको मिल जाएगा, ठीक है। Thank you very much. Next class में मिलते हैं, उसमें हम देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज के और क्वेश्चन कैसे आते हैं, ठीक है। Okay, thank you.